नमस्कार, आज की खबर चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज कौन-कौन सी खबरें लेकर आए हैं। हम आपको बताएंगे दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज लेकर आए हैं दोस्तों तीन बड़ी खबरें। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है क्रेडिट कार्ड के बिल के बारे में हम आपको बताएंगे दोस्तों, यदि आप क्रेडिट कार्ड के बिल के बारे में हमेशा चिंतित रहते हो, आप सोचते हो कि यदि क्रेडिट कार्ड की बिल जमा करने की अंतिम तारीख यदि निकल जाएगी तो आपको लेट पेमेंट फीस भरनी पड़ेगी। दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आप किस प्रकार क्रेडिट कार्ड बिल की लेट पेमेंट फीस से बचोगे। हम आपको बताएंगे कि दोस्तों कि आप किस प्रकार क्रेडिट कार्ड बिल की लेट पेमेंट फीस को जमा करवा पाओगे टाइम से। हम आपको पूरी खबर बताएंगे और हम आपको बताएंगे आरबीआई के क्या नियम है क्रेडिट कार्ड बिल के बारे में, हम आपको पूरी जानकारी देंगे। दूसरी बड़ी खबर है हमारी आज की राम मंदिर के बारे में हम आपको बताएंगे। राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट में आज से सुनवाई शुरू होने जा रही है। दोस्तों हमारी निगाह रहेगी इस सुनवाई के ऊपर। हम आपको बताएंगे क्या अयोध्या में राम मंदिर बनेगा या नहीं बनेगा। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है राजधानी दिल्ली से। यहाँ दोस्तों यदि आप राजधानी दिल्ली में रहते हो तो दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आप लोगों के लिए सांस लेने में दोस्तों अब परेशानी आने वाली है। हम आपको बताएं दोस्तों, राजधानी दिल्ली में धुंध की चादर छा चुकी है। दोस्तों दिल्ली की हवाओं में जहर घुल चुका है और दोस्तों आने वाले समय में यह बढ़ेगा। हम आपको पूरी खबर बताएंगे। शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा खबरों का सिलसिला और पहली खबर हम लेते हैं। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है क्रेडिट कार्ड बिल जमा करने की अंतिम तारीख निकल जाने पर भी लेट पेमेंट चार्ज से किस प्रकार आप बचोगे, इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, क्रेडिट कार्ड होल्डर को हमेशा यह चिंता बनी रहती दोस्तों महीने के अंत में कि उसकी क्रेडिट कार्ड बिल जमा करने की जो अंतिम तारीख है वह मिस ना हो जाए, वह निकल ना जाए और वह निकल गई तो उसको लेट पेमेंट फीस भरनी पड़ेगी। लेकिन दोस्तों हम आपको बताएं आरबीआई का एक नियम है दोस्तों, यह नियम अभी तक आप लोगों को पता नहीं है। हम आपको बताएं दोस्तों यह नियम क्या कहता है। यह नियम कहता है दोस्तों, यदि आप ड्यू डेट के बाद तीन दिन तक यदि क्रेडिट कार्ड बिल का पेमेंट नहीं करते हो तो दोस्तों आपको चार्ज देना पड़ेगा लेट पेमेंट का। और दोस्तों यदि आप ड्यू डेट निकलने के बाद भी तीन दिन के अंदर अंदर दोस्तों क्रेडिट कार्ड का पेमेंट करते हो तो दोस्तों आपको किसी भी प्रकार का लेट पेमेंट चार्ज नहीं देने पड़ेगा। हाँ दोस्तों हम आपको बताएं आरबीआई का यही नियम है कि ड्यू डेट निकलने के तीन दिन के अंदर अंदर यदि आप क्रेडिट कार्ड का पेमेंट कर देते हो तो आपको किसी भी प्रकार का लेट पेमेंट चार्ज नहीं देना पड़ेगा।
और दोस्तों आप ड्यू डेट निकलने के तीन दिन के अंदर अंदर भी दोस्तों क्रेडिट कार्ड बिल जमा नहीं करवा पाते हो तो दोस्तों आपको लेट पेमेंट चार्ज देना पड़ेगा। दोस्तों हम आपको बताएं, अगर आप तय तारीख गुजरने के तीन दिन के भीतर बिल का भुगतान नहीं करते हो दोस्तों, तो हम आपको बताएं बैंक क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनियों को रिपोर्ट करते हैं। वहीं अगर आप बिल चुका देते हो तो बैंक इन कंपनियों को रिपोर्ट नहीं करती है। दोस्तों हम आपको पहले ही तो यह बात बताइए और दूसरी बात यह बताइए दोस्तों, हमेशा जब भी क्रेडिट कार्ड बिल का मैसेज आता है दोस्तों तो उसमें एक तो आपको कितना पैसा जमा करवाना है यह इन्फॉर्मेशन आती है और एक आता है दोस्तों मिनिमम ड्यू अमाउंट। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं दोस्तों इस मिनिमम ड्यू अमाउंट का क्या महत्व है दोस्तों, इसका क्या मतलब होता है। हम आपको बताएं क्रेडिट कार्ड बिल पर बैंक तभी लेट पेमेंट लेता है दोस्तों जब आप मिनिमम ड्यू अमाउंट भी जमा नहीं कर पाते हो। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं यदि आप क्रेडिट कार्ड का जो मिनिमम ड्यू अमाउंट है वह जमा करवा देते हो दोस्तों, तब भी आपको जो लेट पेमेंट फीस होती है दोस्तों वह नहीं देनी पड़ेगी। दोस्तों यदि आपके पास क्रेडिट कार्ड का बिल जमा करने के पैसे नहीं है तो दोस्तों आप मिनिमम ड्यू अमाउंट तो जमा करवा ही सकते हो। और दोस्तों यदि आप इसको करवा दोगे तो बैंक आपसे कभी भी लेट पेमेंट फीस नहीं लेगी। दोस्तों आपको इन दोनों बातों का ध्यान रखना है। दोस्तों यदि आप इन दोनों बातों का ध्यान रखोगे तो दोस्तों आप कभी भी क्रेडिट कार्ड बिल पर लेट पेमेंट फीस नहीं दोगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है राम मंदिर के ऊपर। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट में अहम सुनवाई आज से शुरू होने जा रही है। और दोस्तों हम आपको बताएंगे कि इस अहम सुनवाई के अंदर क्या-क्या निकलकर सामने आता है। दोस्तों इस सुनवाई से पहले ही दोस्तों जो राजनीति है दोस्तों वह गर्म हो गई है। हम आपको बताएं किस प्रकार गर्म हो गई दोस्तों, सुनवाई से पहले बयानबाजी तेज हो गई है। दोस्तों राम मंदिर के ऊपर सीएम योगी जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री है उनका कहना है सुप्रीम कोर्ट सबरीमाला मंदिर पर फैसला दे सकता है तो उसे राम मंदिर पर भी फैसला दे देना चाहिए। राम मंदिर हिंदुओं की आस्था का मामला है। और दोस्तों यूपी के जो उप मुख्यमंत्री है केशव प्रसाद मौर्य, दोस्तों उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले यह बात कही है कि अयोध्या में राम मंदिर ही बनेगा। दोस्तों हम आपको बताएं शनिवार को केरल के कन्नूर में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने भी सबरीमाला के बहाने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर सवाल उठा दिए हैं। और अमित शाह ने साफ-साफ कहा है कि अदालत को ऐसे फैसले ना दें जो धर्म आस्था से जुड़े हो और उसको लागू कर पाना बड़ा मुश्किल हो। दोस्तों अमित शाह ने यह बयान दिया है। तो दोस्तों आज से राजनीति भी गर्म है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर दोस्तों अयोध्या केस के ऊपर सुनवाई होने जा रही है आज से। तो दोस्तों देखना है कि इस केस के ऊपर आगे क्या फैसला आता है सुप्रीम कोर्ट का।
हमारी आज की अगली बड़ी खबर है राजधानी दिल्ली से। हाँ दोस्तों, हम आपको बताने जा रहे हैं, यदि आप राजधानी दिल्ली के अंदर रहते हो तो दोस्तों आपको राजधानी दिल्ली की हवाओं में सांस लेना दोस्तों मुश्किल होता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों हम आपको बताएँ दिल्ली में रविवार को मोटी धुंध की चादर छाई रही थी और इस मौसम में अब तक की यह सबसे खराब वायु गुणवत्ता दर्ज करी गई थी। दोस्तों हम आपको बताएँ राष्ट्रीय राजधानी में हवा की गुणवत्ता लगातार खराब होती जा रही है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी के आंकड़ों के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी में कुल गुणवत्ता सूचकांक तीन सौ इक्यासी दर्ज किया गया है। हाँ दोस्तों, जो वायु गुणवत्ता सूचकांक होता है दोस्तों तीन सौ इक्यासी दोस्तों दर्ज किया गया है दिल्ली के अंदर। दोस्तों जो ये तीन सौ इक्यासी सूचकांक माना जाता है दोस्तों, यह बेहद खराब श्रेणी के अंदर आता है। इस मौसम में खराब वायु गुणवत्ता का कारण क्या है दोस्तों? बहुत बड़ा कारण है पराली का। हाँ दोस्तों, हरियाणा के अंदर लोग पराली जलाते हैं दोस्तों, और इस पराली का जो धुआं होता है दोस्तों वो दिल्ली की हवाओं में घुल चुका है। और दोस्तों दूसरा कारण है वायु प्रदूषण। हाँ दोस्तों, दिल्ली के अंदर वायु प्रदूषण ज़्यादा है, इसके कारण भी दोस्तों जो धुंध की चादर है वह छाई हुई है। हम आपको बताएं दोस्तों कौन सा सूचकांक आता है जब अच्छा माना जाता है, कौन सा सूचकांक आता है जब खराब माना जाता है। हम आपको बताएं दोस्तों जो वायु प्रदूषण होता है दोस्तों, इसको मापने के अंदर दोस्तों इसकी इकाई काम आती है ए क्यू आई। हाँ दोस्तों, ए क्यू आई इकाई के अंदर इसको मापा जाता है। हम आपको बताएं दोस्तों, यदि जीरो से पचास के बीच ए क्यू आई होता है तो दोस्तों उसको वायु गुणवत्ता अच्छा माना जाता है, और यदि इक्यावन से लेकर सौ के बीच में होती है तो उसको संतोषजनक माना जाता है। और यदि वायु गुणवत्ता का जो सूचकांक होता है दोस्तों वह एक सौ एक से लेकर दो सौ तक होता है दोस्तों, तो हम आपको बताएं उसको मध्यम श्रेणी का माना जाता है। और दोस्तों दो सौ एक से लेकर तीन सौ के बीच में जो वायु सूचकांक होता है दोस्तों, हम आपको बताएं दोस्तों यह खराब माना जाता है। और तीन सौ एक से लेकर चार सौ के बीच में बेहद खराब होता है, और चार सौ एक से पाँच सौ के बीच में ए क्यू आई गंभीर माना जाता है। तो दोस्तों हम आपको बताएं दिल्ली के अंदर तीन सौ इक्यासी ए क्यू आई दर्ज किया गया है, जो दोस्तों बहुत ही ख़राब है। और दोस्तों हम आपको बताएं सी पी सी बी के डाटा के अनुसार दिल्ली के विभिन्न हिस्सों में जो बारह प्रदूषण निगरानी केंद्र है दोस्तों, वहां पर वायु गुणवत्ता का स्तर गंभीर है, जबकि बीस केंद्रों में बेहद खराब दर्ज किया गया है। दोस्तों हम आपको बताएं अधिकारियों ने हवा की गुणवत्ता में आई इस गिरावट के पीछे निर्माण कार्य से उड़ने वाली धूल और दोस्तों वाहनों से होने वाले प्रदूषण और स्थानीय कारकों के अलावा दोस्तों पंजाब व हरियाणा से पराली जलाने के कारण होने वाले प्रदूषण को जिम्मेदार बताया गया है। दोस्तों हम आपको बताएं अगर इसी प्रकार से।
प्रदूषण बढ़ता गया दिल्ली के अंदर तो दोस्तों दिल्ली की हवाओं में जहर खुल जाएगा और वहाँ के रहने वाले लोगों को सांस लेने में बड़ी दिक्कत आएगी। दोस्तों यह हमारी आज की तमाम खबरें। आप हमारा जो चैनल आज खबर उसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।